ओम नमः शिवाय। मैं हूं ज्योतिषविद पंडित दीपक दुबे और आप देख रहे हैं एस्ट्रोसेज टीवी। आज मैं फिर एक बार आपके सामने उपस्थित हूं जून माह का Rashifal लेकर। तो चलिए देखते हैं कैसा रहेगा आप सभी के लिए जून का महीना। प्रारंभ करते हैं मेष राशि से। इस माह आपको थोड़ा शांत और संयमित रहने की सलाह है मेरी ओर से। अपने वाणी तथा क्रोध पर नियंत्रण रखें। स्वास्थ्य खराब हो सकता है, अतः थोड़ी सावधानी बरतें। यदि रक्तचाप के मरीज हैं तो आपको बहुत सावधान रहना है। शत्रु हावी तो नहीं हो पाएंगे, लेकिन इस महीने पीछा भी नहीं छोड़ने वाले आपका। आय घट सकती है, घर के मरम्मत या किसी घरेलू काम में धन खर्च हो सकता है। यात्राओं से लाभ नहीं मिलेगा, अतः हो सके तो व्यापारिक यात्राओं से बचें। मन कुछ उद्विग्न रहेगा, अतः शांत रहने का प्रयास करें। इन सभी विषमताओं के बावजूद प्रणय संबंधों में निकटता आएगी एवं जीवन साथी का आपको सहयोग मिलेगा। क्या करें सावधानी और क्या करें उपचार? तो घर में यदि पुराने लोहे के सामान हों तो उन्हें हटा दें। माँ लक्ष्मी को कमल का पुष्प अर्पित करें। पीली दाल और बेसन की मिठाई किसी धार्मिक स्थल पर दान करें। रात्रि में यात्रा आवश्यक और जरूरी हो तो माँ दुर्गा को प्रणाम करके एवं एक दीपक जलाकर घर से बाहर निकलें। आपके लिए शुभ तारीखें हैं 7, 12, 15, 18 और 25 तथा 3, 11, 19, 20 और 29 तारीख को थोड़ी सावधानी बरतें। आगे चर्चा करते हैं वृषभ राशि के जातकों के बारे में। इस महीने आपका मन थोड़ा भटकेगा, साथ ही आपको अपनी सोच पर नियंत्रण रखना होगा, अन्यथा कोई निर्णय गलत हो सकता है। किसी बड़े निर्णय को या तो इस समय टाल दें या बहुत सोच विचार कर निर्णय लें। जीवन साथी की बातों को वरीयता दें तथा उनके या उनकी इच्छाओं का सम्मान करें। भाग्य पक्ष थोड़ा कमजोर है, अतः भाग्य के भरोसे केवल कोई काम हो तो उसे ना करें। यदि शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो ठहर जाएं या कम और बहुत सोच विचार के बाद इन्वेस्ट करें। यात्राएं हो सकती हैं, गहरे पानी और आग से थोड़ी दूरी बनाकर रखें। पिता या अपने बॉस के साथ थोड़ा मिलकर चलने की जरूरत रहेगी, अन्यथा मतभेद उत्पन्न हो सकता है। वाहन चलाते समय सतर्कता बरतें, चोट चपेट का योग बन रहा है। सावधानी और उपचार क्या करनी है आपको इस बार? तो शनिवार को सरसों का तेल लगाकर स्नान करें और फिर शनि देव को सरसों के तेल का दीपक दिखाएं। घर में पुराने फर्नीचर हो तो उन्हें हटा दें। संतुलित रहें, अनर्गल वार्तालाप करने वालों से दूरी बनाकर रखें। मंगलवार के दिन मां काली को लाल पुष्प अर्पित करना बहुत सी समस्याओं से आपको दूर रखेगा। तर्क वितर्क से बचने का प्रयास करें और दूसरों के कार्यों में अनावश्यक हस्तक्षेप ना करें। आपके लिए शुभ तारीखें हैं 7, 8, 14, 23 और 26 तथा 1, 3, 9, 12 और 29 तारीख को थोड़ी सावधानी बरतें। आगे चर्चा करते हैं मिथुन राशि के बारे में।
इस माह अत्यधिक सावधानी बरतने की आवश्यकता है आपको। धन के मामलों में कुछ कठिन समय रहेगा। धन आने पर भी खर्च नियंत्रण से बाहर हो सकता है। आपके अपने और परिवार के स्वास्थ्य पर धन खर्च होगा, अतः स्वास्थ्य के मामले में अत्यधिक सावधानी बरतने की आवश्यकता है। परिवार के लोगों से तथा मित्रों से विवाद उत्पन्न हो सकता है। अपने गुस्से और वाणी पर नियंत्रण रखें तथा शांत रहने का प्रयास करें। धैर्य से काम लें क्योंकि यह समय कुछ प्रतिकूल है। क्या करें सावधानी और क्या करें उपचार? तो चंद्रमा जल का प्रतिनिधित्व करता है, अतः आत्मबल को संयमित करने के लिए जल का सेवन करें। इससे आपका चंद्रमा संतुलित होगा और आत्मबल बढ़ेगा। संतुलित रहें, जो व्यर्थ की बातें लोग करते हैं उनसे दूरी बनाकर रखें। भगवान शिव को जल और दूध अर्पित करें और भूखे लोगों को फल वितरित करें। तर्क वितर्क से बचें। गुरु शुक्र की युति यदि जन्म के समय आपकी है तो ठंडी वस्तुओं का सेवन बिल्कुल इस समय त्याग दें और नशे से बचें, अन्यथा मानसिक आपके लिए शुभ तारीखें जो हैं वो हैं ग्यारह, बारह, सत्रह, चौबीस और सत्ताईस तथा एक, दो, पाँच, चौदह और तेईस तारीख को थोड़ी सावधानी बरतें। आगे चर्चा करते हैं कर्क राशि के बारे में। कर्क राशि वालों के लिए इस माह सोचने समझने की शक्ति कुछ कमजोर रहेगी, या यूँ कहें कि बहुत अधिक सोचेंगे जिसमें ज्यादातर बातें निरर्थक होंगी। धन का आगमन एक से अधिक स्रोतों से होगा आपके लिए और व्यापार में लाभ और नौकरी में तरक्की का योग है। इस माह किसी समस्या में आपकी बहनों का बहुत सहयोग मिलेगा। ननिहाल और ससुराल पक्ष से अचानक सहयोग मिलने का योग भी बन रहा है। भाग्य तेज रहेगा। शिक्षा प्रतियोगिता में हिस्सा ले रहे छात्रों के लिए यह बहुत ही अच्छा और उपलब्धि भरा महीना रहने वाला है। इस महीने की सबसे नकारात्मक बात जो है वह यह है कि आपके सोचने की प्रवृत्ति कुछ नकारात्मकता लिए हुए होगी और आप खुद की ही बनाई हुई मानसिक उलझनों में उलझे रहेंगे। बाकी इस महीने कोई समस्या नहीं है, अतः अनावश्यक किसी बात को बहुत अधिक ना सोचें। क्या करें सावधानी और क्या करें उपचार इस माह? तो लोहे लकड़ी के सामानों को सहेज कर रखें, शनि संबंधी दान करें, घर में पुराने फर्नीचर या बिना प्रयोग वाले सामान यदि पड़े हों तो उन्हें तुरंत हटा दें। योग और प्राणायाम नियमित करें जिससे आपके विचार संतुलित रहें। मां भगवती की आराधना करते रहें। लाल चुनरी लाल पुष्प अर्पित करना बहुत सी समस्याओं को दूर रखेगा और यदि धन की समस्या हो तो शुक्रवार को यह कार्य करें जिससे धन संबंधी समस्या भी दूर होगा। क्या है शुभ तारीखें आपके लिए इस माह? तो एक, दो, नौ, चौदह और तेईस तारीख को शुभता लिए हुए समय है, लेकिन तीन, आठ, सत्रह, अठारह और इक्कीस तारीखों को थोड़ी सावधानी बरतें। आगे चर्चा करते हैं सिंह राशि के जातकों के बारे में।
इस माह आपका समाज में प्रभाव बहुत बढ़ेगा। राजनीति, धर्म या सामाजिक क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए यह महीना बहुत उन्नति कारक होगा। धर्म और भोग विलास अर्थात दोनों ही तरह के कार्यों में आपका धन खर्च होगा। शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता के लिए अच्छा योग है इस समय। राज्य, शासन, उच्च अधिकारियों तथा पिता का सहयोग मिलेगा। यदि पैतृक जमीन जायदाद संबंधी कोई विवाद है तो उसका फैसला आपके पक्ष में आने की संभावना बन रही है। मां के स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें। इस माह जिन महिलाओं को संतान होने की संभावना है उन्हें थोड़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता है। विदेशी संबंधों या विदेश से संबंधी जो लोग कार्य व्यापार करते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा समय है। क्या करें सावधानी इस माह और क्या करें उपचार? तो यदि धन उधार ले रहे हैं तो लें, लेकिन किसी को दें नहीं। अधिक आवश्यकता पड़ जाए तो सहयोग स्वरूप जितनी मदद कर सकते हो कर दें, लेकिन कर्ज के रूप में किसी को धन देना, क्योंकि उसके वापस मिलने की संभावना नहीं के बराबर रहेगी और आगे चलकर वह विवाद का कारक भी बन जाएगा। क्या है शुभ तारीखें आपके लिए? तो 4, 9, 15, 22 और 27 तारीखों को आपके लिए बेहतर समय रहेगा, लेकिन 2, 6, 11, 18 और 24 तारीख को थोड़ी सावधानी बरतें। आगे चर्चा करते हैं कन्या राशि के जातकों के बारे में। इस माह आपका पराक्रम तो बहुत बढ़ा चढ़ाया रहेगा, लेकिन प्रयास करें कि वह जरूरत से ज्यादा भी ना हो जाए। अहंकार पनप सकता है आपके अंदर। आपके अंदर सबको कुचल देने की प्रवृत्ति उत्पन्न होगी जो आगे चलकर आपके लिए बहुत हानिकारक हो सकती है। इस समय आप करीबियों की भी जल्दी नहीं सुनेंगे। तर्क शक्ति बहुत अधिक और नकारात्मक हो सकती है। अनचाहे खर्चे सर उठाएंगे। कई जगह आप उतावलेपन में बहुत खर्च कर बैठेंगे। अतः आपको अपने पर नियंत्रण रखने की सलाह है इस महीने हमारी। दूर जाना आपको पड़ सकता है। शिक्षा और संतान संबंधी कोई परेशानी उत्पन्न हो सकती है। अपने से उच्च अधिकारियों से मनमुटाव पनप सकता है। कुल मिलाकर इस महीने अपने क्रोध, अहंकार और आवेग पर नियंत्रण रखें। क्या करें सावधानी और क्या करें उपचार इस माह? इस माह का सबसे बड़ा उपचार और सबसे बड़ी सावधानी जो आपके लिए है वह है कि आप अपनी सोच, वाणी, क्रोध और उतावलेपन पर पूरी तरह नियंत्रण रखें। इसके लिए आप योग का सहारा ले सकते हैं। चांदी के बर्तन में पानी और दूध का सेवन करें और गर्म वस्तुओं को खाने से परहेज रखें। साथ ही यात्रा के दौरान लाल और पीले वस्त्रों का बिल्कुल भी प्रयोग ना करें। भगवान शिव को दूध चढ़ाते रहें। आपके लिए जो शुभ तारीखें हैं वो हैं 11, 15, 18, 22 और 28 तथा 4, 5, 10, 14 और 21 तारीखों को आपको थोड़ी सावधानी बरतनी चाहिए। आगे चर्चा करते हैं तुला राशि के जातकों के बारे में।
इस माह तुला राशि वालों के लिए घटना दुर्घटना का योग बन रहा है, अतः वाहन चलाते समय और जब आप किसी ऊंचे स्थान पर हों तो विशेष सतर्कता बरतें। सरकार से संबंधित कार्यों में बहुत सफलता मिलेगी। भाग्य पक्ष थोड़ा कमजोर रहेगा, फिर भी मान सम्मान बहुत मिलेगा इस समय आपको। इस समय आपके द्वारा किए हुए किसी पीछे के कार्य के लिए आपकी बहुत सराहना हो सकती है। पारिवारिक सुख में कुछ कमी का भी संकेत है और जीवन साथी से वैचारिक मतभेद पनप सकता है। फिर भी घर में कुछ नया और शुभ कार्य होगा। शत्रुओं पर खूब प्रभाव रहेगा आपका, अतः वे हावी नहीं हो पाएंगे। खर्च करते समय थोड़ी सावधानी अपेक्षित है, अन्यथा आगे चलकर परेशानी हो सकती है आपको। क्या करें सावधानी और क्या करें उपचार? तो माँ काली की आराधना करें और यदि मंगल जन्म के समय भी खराब है आपकी कुंडली में तो मंगल की शांति करा लें और हनुमान जी के मंदिर में बेसन का लड्डू चढ़ाएं। क्या है शुभ तारीख आपके लिए इस महीने? तो 3, 5, 11 और 18 तथा 22 तारीखें आपके लिए शुभता लिए हुए हैं, लेकिन 1, 4, 13, 19 और 25 तारीख को थोड़ी सावधानी बरतें। आगे चर्चा करते हैं वृश्चिक राशि के जातकों के बारे में। पारिवारिक सुख में भारी कमी महसूस करेंगे आप इस महीने। जीवन साथी से बहुत अधिक मतभेद हो सकता है, अतः प्रयास करें कि तनाव की वजह आप स्वयं ना बने। जीवन साथी के स्वास्थ्य की भी समस्या उठ सकती है। यात्राएं कष्टकारी होंगी, अतः जब तक अति अनिवार्य ना हो यात्रा ना करें। धन की कमी भी महसूस होगी। आप इस समय भाग्य से अधिक कर्म पर भरोसा करें, अर्थात जुआ, सट्टा, लॉटरी किसी या किसी ऐसे कार्य में निवेश ना करें जहां कर्म तो बिल्कुल ना हो और आप पूरी तरह से अपने भाग्य पर निर्भर करते हो, क्योंकि यहाँ बहुत नुकसान हो सकता है। सर दर्द, पेट और कफ की समस्या से बहुत परेशान हो सकते हैं। वैसे भाई बहनों और करीबी मित्रों का इस समय आपको सहयोग मिलेगा। धैर्य आपके साथ बना रहेगा और कर्मठता और पराक्रम भी बढ़ेगा इस समय। क्या रखनी है सावधानी और क्या करना है उपचार? तो नियम, संयम और धैर्य, यह किसी भी परिस्थिति में सबसे बड़ा उपचार होता है। साथ में रुद्र गायत्री का जप कर लें। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। यह अचूक मंत्र है किसी भी समस्या से बाहर निकालने में। शुभ तारीखें आपके लिए 2, 6, 12, 18 और 22 तथा 4, 9, 14, 19 और 23 तारीखों को थोड़ी सतर्कता बरतें। आगे चर्चा करते हैं धनु राशि के जातकों के बारे में। धनु राशि वालों के लिए धन के मामले में यह बिल्कुल ही अच्छा समय नहीं है। आर्थिक हानि का प्रबल योग बन रहा है। खर्च नियंत्रण से बाहर हो सकता है और व्यापार के क्षेत्र में यदि आप हैं तो आय बिल्कुल ही कम हो जाएगी। नौकरी वालों के लिए भी नौकरी छूटने या स्थान परिवर्तन का योग बन रहा है। जीवन साथी से मतभेद, पारिवारिक तनाव, घरेलू मामलों में कुछ परेशानी तथा खुद के स्वास्थ्य संबंधी समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो यह महीना काफ़ी विपरीत समय लिए हुए है।
जो आपको अपना एहसास कराएगा। धैर्य और मानसिक जो संतुलन है वो बनाए रखें, क्योंकि यह समस्या बहुत लंबे समय के लिए नहीं रहने वाली है। क्या करें सावधानी और क्या करें उपचार? तो यदि विपरीत परिस्थिति हो, बिल्कुल सब कुछ प्रतिकूल जा रहा हो, तो धैर्य से बड़ा कोई उपचार नहीं है और यही आपको भी रखना है। क्योंकि यह समस्या लंबे समय तक नहीं चलने वाली है, अतः थोड़ा शांत रहें। पीली दाल और बेसन की मिठाई किसी धार्मिक स्थल पर दान करें और खाने में ठंडी चीज़ों से परहेज रखें। क्या है शुभ तारीख आपके लिए? तो 2, 9, 14, 18 और 27 तारीखें आपके लिए शुभता लिए हुए हैं, लेकिन 6, 11, 13, 22 और 29 तारीख को थोड़ी सावधानी बरतें। आगे चर्चा करते हैं मकर राशि के जातकों के बारे में। यदि आपको संतान प्राप्ति की संभावना है तो थोड़ी सतर्कता बरतें, क्योंकि हो सकता है आपकी छोटी सी लापरवाही अत्यधिक नुकसान कर दे। शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता का योग बना हुआ है। घर से या जीवन साथी से किसी कारणवश आपको दूर जाना पड़ सकता है। आर्थिक स्थिति इस समय सामान्य रहेगी, लेकिन भाइयों से विवाद हो सकता है। संपत्ति विवाद यदि है तो उसे टालने का प्रयास करें। माता का सहयोग तो मिलेगा, लेकिन पिता से कुछ नाराजगी उत्पन्न हो सकती है। मन में आपके उद्विग्नता रहेगी, अतः परेशानियों को सहजता से लें। यात्राएं जो हैं वो थका देने वाली और निरर्थक होंगी। अपने पेट का ख्याल रखें और खान पान में भी सावधानी बरतें। क्या करें सावधानी और क्या करें उपचार इस समय? तो बहते पानी में नारियल बहाएं और किसी तीर्थ स्थल पर जाकर स्नान करें और गरीबों को भोजन कराएं। शुभ तारीखें आपके लिए जो इस महीने रहने वाली हैं वो है 7, 15, 16, 23 और 29 तथा 2, 5, 13, 18 और 24 तारीख को आपको थोड़ा सावधान रहना है। आगे चर्चा करते हैं कुंभ राशि के जातकों के बारे में। इस माह आपका साहस और पराक्रम खूब बढ़ा चढ़ा रहेगा। पिता से कुछ अनबन हो सकता है इस समय, लेकिन माता के स्वास्थ्य की चिंता भी परेशान करेगी। धन की आमद सामान्य रहेगी, लेकिन खर्च अधिक रहेगा। भूमि, भवन और वाहन की खरीद का योग भी अच्छा बना हुआ है, लेकिन संपत्ति संबंधी विवाद भी कुछ उत्पन्न होने की संभावना है। सुदूर की यात्राएं फलदायी होंगी। अनायास भय महसूस होगा आपको। नए शत्रु पनप सकते हैं। स्वास्थ्य प्रतिकूल रहेगा, लेकिन कुछ विपरीत परिस्थितियों के बावजूद इस समय आपके मान सम्मान में वृद्धि का योग बना हुआ है। क्या रखनी है सावधानी और क्या करना है उपचार इस समय आपको? तो यदि आप नौकरी की तलाश में हैं तो सूर्य को अर्घ दें और गायत्री मंत्र का जप करें। व्यसन से दूर रहें और पूरे माह गाय की सेवा करें।
यदि अनजाने भय की समस्या से ग्रसित हैं तो आत्मबल को संयमित रखने के लिए चंद्रमा को अर्घ दें। क्या है शुभ तारीखें आपके लिए इस माह? तो 8, 9, 16, 22 और 23 तारीख शुभता लिए हुए है, लेकिन 3, 5, 11, 20 और 29 कुछ प्रतिकूल समय जाने की संभावना है। आगे चर्चा करते हैं मीन राशि के जातकों के बारे में। मीन राशि वालों के लिए यह महीना बेचैनी भरा हो सकता है। संतान से कुछ परेशानी हो सकती है, विशेषकर उसकी शिक्षा को लेकर। आपसी रिश्ते, विशेषकर सगे संबंधियों से आपके रिश्ते बिगड़ सकते हैं। काम में मन नहीं लगेगा, अनावश्यक तनाव और भय महसूस करेंगे। यात्राएं थका देने वाली होंगी और उसका कोई परिणाम जल्दी नहीं निकलने वाला है। पारिवारिक जीवन कुछ तनावपूर्ण रहेगा क्योंकि जीवन साथी से संबंध स्थिर नहीं रहेंगे इस समय। स्वास्थ्य को लेकर भी सचेत रहें, विशेषकर मानसिक तनाव से बचें। क्या करें सावधानी और क्या करें उपचार? तो नशे का सेवन कदापि ना करें, विशेषकर शराब का यदि सेवन करते हैं तो अपने और परिवार के हित में उसे छोड़ ही दें तो अच्छा रहेगा। पीली वस्तुओं का दान करें, इससे बहुत लाभ होगा आपको, और गुरु की भी आराधना करें। आपके लिए जो शुभ तारीखें रहने वाली हैं वह हैं 3, 8, 12, 17 और 24 तथा 11, 14, 20, 21 और 23 तारीख को थोड़ी सावधानी बरतें। तो यह था जून महीने का Rashifal सभी राशियों के लिए। आप ज्योतिष संबंधी और भी प्रोग्राम देखने के लिए एस्ट्रोसेज देखते रहें और इसे सब्सक्राइब करें। आपसे पुनः मुलाकात होगी किसी नए विषय पर। ईश्वर आपके साथ सदैव बने रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेना चाहूँगा। पुनः मुलाकात के वादे के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।